हेलो बच्चों, let's read the question first. The question says in a mature embryo sac the central cell is. तो हमसे यहाँ पर पूछा गया है एक जो मैच्योर एम्ब्रियो सैक होता है, जैसे कि ये एक मैच्योर एम्ब्रियो सैक का मैं डायग्राम ड्रॉ कर देती हूँ। यहाँ पर ये क्या है, ये है चलाजल एंड, चलाजल एंड को ड्रॉ करा है यहाँ पर मैंने, और यहाँ पर मैंने करा है माइक्रो पाइलर एंड को ड्रॉ। यहाँ पर तीन सेल हैं, यहाँ पर तीन सेल हैं, और यहाँ पर ये पूरा सेंट्रल सेल है, उसमें दो न्यूक्लियस हैं। तो ये कैसी है, ये बाई न्यूक्लिएटेड है, बाई न्यूक्लिएटेड कंडीशन है किसमें, ये क्या है, ये है पोलर है, और ये क्या है, ये आपके सिनर्जिड्स हैं, ये दो वाले, ये जो दो सेल हैं ये हैं सिनर्जिड्स, ये है एग सेल, ये जो पूरा है ये पूरा है सेंट्रल सेल है, ये पूरा एरिया सेंट्रल सेल है, और बाकी के ये तीनों जो हैं ये क्या है, एंटीपोडल, एंटीपोडल सेल। तो अब हमसे पूछा गया है कि सेंट्रल सेल यानी कि ये वाला जो पूरा सेंट्रल सेल है, ये पूरा सेंट्रल सेल, इसमें कितने न्यूक्लियस प्रेजेंट हैं। तो सेंट्रल सेल में बच्चों दो न्यूक्लियस प्रेजेंट होते हैं, यानी कि ये, ये बाई न्यूक्लिएटेड होता है। तो हमें ऑप्शन में क्या दिया हुआ है, ऑप्शन में हमें दिया हुआ है सिंगल न्यूक्लिएट, तो बच्चों सिंगल नहीं है, यहाँ पर दो न्यूक्लियस प्रेजेंट है। फिर दिया है बाई न्यूक्लिएट, तो ये बिल्कुल सही है। फोर न्यूक्लिएट तो ये भी गलत है। एट न्यूक्लिएटेड तो ये भी गलत है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। होप आप लोगों को ये सोल्यूशन समझ में आया हो बच्चों। Thank you, all the best.